हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Manan cookings में। दोस्तों, आज हम बनाएंगे घिया के रिंग्स। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगते हैं। आमतौर पर जब हम घिया की सब्ज़ी बनाते हैं तो बच्चों को तो बिल्कुल भी पसंद नहीं आते हैं, और आप इस तरह से अगर उन्हें बना कर देंगे ना तो वो खुशी खुशी खाएंगे। तो इस मैंने क्या किया ना, घिया का ऊपर से छिलका उतार दिया है और इसे हाफ़ इंच की मोटाई लेते हुए हम सारी घिया को राउंड शेप में काट देंगे। देखिए इस तरह से। और अब मैं एक कटर लूँगी और कटर की मदद से जो बीच का सॉफ्ट पार्ट है ना, इसको दबाते हुए निकाल दूँगी, क्योंकि जो सॉफ्ट पार्ट जब हम पकाते हैं ना तो ये पानी रिलीज़ करता है। इससे हमारे जो रिंग्स है ना, इस पर जो हम बैटर लगाएंगे वो निकल भी सकता है। तो सॉफ्ट पार्ट की हम सब्ज़ी बना लेंगे और बाकी सभी सर्कल्स में से ना हम अपने सॉफ्ट पार्ट को निकाल कर अलग कर देंगे। देखिए इस तरह से। और दूसरी तरफ मैंने एक छोटी कटोरी से बेसन लिया है और इसे और भी हेल्दी बनाने के लिए मैंने मक्की का आटा लिया है। इससे क्या हुआ ना, क्रिस्पी भी बनेगा हमारा रिंग्स। और कुछ मसाले हम डाल देंगे, धनिया पाउडर, सौंफ पाउडर और थोड़ी सी कसूरी मेथी ली है, इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। थोड़ा सा हम इसको मसल देंगे और हम लेंगे यहाँ पर अजवाइन। और जब भी आप बेसन का इस्तेमाल करें तो अजवाइन ज़रूर डालें, इससे हाजमा दुरुस्त रहता है। और भुना हुआ जीरा, हल्दी और स्वाद अनुसार नमक मैं इसमें डाल दूँगी। और अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हमें लम्प फ्री बैटर तैयार करना है इसका। आप चाहें तो इसमें बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं, पर जब आप इसको राउंड एंड राउंड घुमाते हैं ना तो इससे एरिएशन हो जाती है और इससे क्या होता है ना कि हमारे जो भी कुछ आप पकौड़े तल रहे हैं या कुछ भी तल रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी से बनते हैं। तो दूसरी तरफ मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था, तो हम अब सभी रिंग्स को ना इसमें बैटर में कोट कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा है बैटर हमारा उसको झाड़ लेंगे और तेल में डाल देंगे। और जो हमारा गैस का फ्लेम है ना वो मीडियम लो है और धीमी धीमी आंच पर हमें इसको पकाना है ताकि अंदर तक जो हमारी घिया है ना वो पक जाए। अगर आप तेज़ आंच में पकाएंगे तो फिर ऊपर से तो ये जल जाएगा और अंदर से जो घिया है ना वो कच्ची ही रह जाएगी, फिर वो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। और अलट पलट कर हमें इसको दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। देखिए जो मैंने पहले डाले थे ना वो गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं अच्छे से, तो हम इसको अब निकाल लेंगे और इसी तरह से दोनों बैचेस को ना हम तल लेंगे। तो यहाँ देखिए हमारे घिया के रिंग्स बनकर तैयार हैं और इसे और भी हेल्दी बनाने के लिए मैंने इसे सर्व किया है आंवले और गुड़ की खट्टी मीठी चटनी के साथ।
तो फिर मिलते हैं एक ऐसी ही नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.